नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव की घोषणा के साथ ही 2024 के लोकसभा चुनाव का मानो countdown शुरू हो चुका है और जिस तरह से, जिस तेजी से घटनाक्रम बढ़ रहा है, उसमें भारत के इन पाँच राज्यों में बसने वाले करीब 16 करोड़ मतदाता जिस तरह से वोट करेंगे, वह एक तरह से कर्टन रेजर हो सकता है लोकसभा चुनाव के लिए। और शायद इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित पूरी भारतीय जनता पार्टी में भीषण बौखलाहट है। यूँ तो कहिए प्रधानमंत्री जी कई महीनों से चुनाव प्रचार के मूड में हैं और इन पाँच विधानसभाओं में सिर्फ चार राज्यों में जाकर वो अलग-अलग ढंग से घोषणाएँ कर चुके हैं, अपना चुनावी कार्ड खोल चुके हैं। जिस एक राज्य में वे नहीं गए वे है मिजोरम। और हम सब जानते हैं मिजोरम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्यों नहीं जा पाए। वजह उसका पड़ोसी राज्य मणिपुर, जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, वह तीन मई से लगातार जल रहा है और मोदी जी चुप हैं। और इसी बीच इन चुनावों की घोषणा के साथ कांग्रेस ने भी अपना दांव चला है। कांग्रेस, इंडिया गठबंधन दोनों ने कहा है कि वह जातिगत जनगणना को एक बड़ा मुद्दा बनाएँगे और जहां-जहां उनकी सरकारें हैं वहाँ तो वे करेंगे ही, और 2024 में भी जब वे जीत के आएँगे तो पूरे देश में जातिगत जनगणना की जाएगी। देखना बहुत दिलचस्प होगा कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी जहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे को खास तौर से इजराइल और फ़िलिस्तीन के बीच जो खूनी संघर्ष चल रहा है उसे तक अपने चुनावी प्रचार के लिए इस्तेमाल कर रही है, नफरत फैलाने का काम कर रही है, क्या उसका काट कांग्रेस और इंडिया गठबंधन कर पाएगा? जातिगत जनगणना सहित बाकी तमाम जमीन से जुड़े हुए मुद्दों को लाइमलाइट में लाकर। भारतीय जनता पार्टी में बौखलाहट है, घबराहट है, क्योंकि ये जो पाँच राज्य हैं इनमें अधिकांश राज्यों में उसकी स्थिति अच्छी नहीं है। मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस का पलड़ा, या यूँ कहें कि शिवराज सिंह चौहान से नाराजगी बहुत ही वोकल है, खुलकर लोग बोल रहे हैं। इसी बीच Ladakh Kargil hill development council के जो चुनाव हुए उसके जो परिणाम आए हैं वह निश्चित तौर पर इंडिया गठबंधन का हौसला बुलंद करने वाले हैं, क्योंकि जो तस्वीरों में आपको दिखाई दे रहा है इस पूरे इलाके में राहुल गांधी ने बाइक से जो सफर किया उससे ऐसा लगता है कि वहां के स्थानीय लोगों का कनेक्ट हुआ।
और जिस तरह से 22 सीटें मिली हैं इंडिया गठबंधन को, वह बता रही हैं कि सब कुछ करने के बाद 370 हटने के बाद पहला लोकल बॉडी चुनाव है ये, और इसमें लोगों ने खुलकर वोट दिया, वोट दिया कांग्रेस और इंडिया गठबंधन को, यानी भारतीय जनता पार्टी का जो भी विकास का नारा इस इलाके के लिए था, वह लोग, लोगों को फायदा पहुंचाता नहीं दिख रहा है। लिहाजा साफ हो रहा है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी में बौखलाहट है, उसका जमीनी आधार है। एक बात जो बहुत खास है, यह जो परिणाम आया है, इसमें इंडिया गठबंधन और खास तौर से जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की पूरी भूमिका है और उसके साथ कांग्रेस का जो समन्वय है, वह बता रहा है कि क्या तमाम जगहों पे जो चुनाव होने हैं उसमें इस तरह का समन्वय अगर होता है इंडिया के तमाम पार्टनर्स के बीच, तो लोग उसके पक्ष में आ सकते हैं। एक बात जो बहुत चिंताजनक है कि जिस तरह से एक अंतर्राष्ट्रीय घटना देश में दुष्प्रचार या यूँ कहिए नफरत फैलाने का काम पूरी की पूरी ब्रिगेड उसको लेकर कर रही है, वह बता रहा है कि आने वाले दिन और ज़्यादा नफरत, नफरत और नफरत के नाम होने वाले हैं। आप समझ ही गए होंगे मैं जिक्र कर रही हूं इज़राइल और फ़िलिस्तीन के बीच जो खूनी संघर्ष चल रहा है, उसे लेकर भारत में जिस तरह का प्रचार चल रहा है। हम सब जानते हैं कि जो ट्रोल आर्मी है, जो इस्लामोफोबिक मीडिया है, यानी मुसलमानों से नफरत करने वाला मीडिया, वह सब इस पर इस तरह से कवरेज कर रहे हैं जैसे यह भारत ही का हिस्सा हो, मानो मणिपुर पे चर्चा कर रहे हों। लेकिन दुख और चिंता इस बात की है कि भारतीय जनता पार्टी, जिसकी सरकार है देश में और अनगिनत राज्यों में, वह देखिए अपने Twitter हैंडल से किस तरह का दुष्प्रचार करती है। वह कहती है 7 अक्टूबर को, जी हाँ, 7 अक्टूबर को यह जो ट्वीट है यह बता रहा है किस तरह से भारतीय जनता पार्टी, उसका आला कमान फ़िलिस्तीन और इज़राइल के बीच चले इस खूनी संघर्ष को देश की धरती में नफरत फैलाने के लिए इस्तेमाल करने जा रहे हैं। यह ट्वीट कहता है कि जो इज़राइल अब झेल रहा है, भारत उसे 2004 से लेकर 2014 तक झेल चुका है, यानी कांग्रेस के शासन में यही सब कुछ हो रहा था। कितना बड़ा ब्लंडर है, विश्व कूटनीति का कितना बड़ा ब्लंडर। इज़राइल और फ़िलिस्तीन दो अलग-अलग देश हैं जिनके बीच युद्ध और युद्ध जैसी स्थिति दशकों से चल रही है और भारत अभी तक फ़िलिस्तीन के पक्ष में खड़ा रहा है। लेकिन आप देखिए कि यहां पर भारतीय जनता पार्टी इस अंतर्राष्ट्रीय घटना को जिसमें दोनों ही तरफ लोग हताहत हो रहे हैं, जिसकी निंदा विश्व में हर जगह हो रही है, इसे घरेलू राजनीति में इस्तेमाल कर रही है। यह ट्वीट और इस तरह के अनगिनत ट्वीट बता रहे हैं कि क्या भारतीय जनता पार्टी इस अंतर्राष्ट्रीय परिघटना को, इस युद्ध जैसी स्थिति को भारत में नफरत फैलाने के लिए करेगी। यह बेहद चिंता का विषय है, क्योंकि जैसे ही बीजेपी यह ट्वीट करती है और कहती है कि जो इज़राइल में अब हो रहा है हम 2004 से 14 तक झेल रहे हैं, और उसके बाद वह कहती है कभी माफ नहीं करो, कभी भूलो नहीं, और इसके बाद एक लिस्ट देती है कि किस तरह से आतंकी घटनाएं हुई 2004 से लेकर 2014 के बीच। आप देखिए, यह जो घिनौनी साजिश है यह कितनी खतरनाक है। देश की धरती पर हुआ कोई भी आतंकी हमला, आतंकी कार्रवाई हमारी घरेलू politics का हिस्सा है, जिसकी निंदा उस समय भी हर भारतीय ने की थी। और दिक्कत यह है कि इसके जवाब में जो कांग्रेस ट्वीट करती है वह भी एक लिस्ट जारी करती है। वह बताती है कि कंधार प्लेन हाईजैक से लेकर पुलवामा और बाद में चीन के जो तमाम इंक्रोचमेंट्स हुए हैं, तमाम तरह से घुसपैठ हुई है, उसका भी जिक्र किया जाता है। और इस तरह से देश की धरती के भीतर हुई घटनाएं, आतंकी घटनाएं, हिंसा की घटनाएं, सारी घटनाएं एक तरह से चुनावी मसाले में तब्दील हो जाती हैं। और यह भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत ही शर्मनाक और चिंता का विषय है। हम फ़िलिस्तीन और इज़राइल में जो खूनी संघर्ष चल रहा है उसमें क्या स्टैंड लेते हैं, यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है। यह मुद्दा यह है कि फ़िलिस्तीन पर जो इज़राइल का हमला है, जो हमला इतने दशकों से चल रहा है, उस पे हमारा क्या स्टैंड होगा, या फ़िलिस्तीन का संगठन जिस तरह से इज़राइल की जनता पर हमला करता है उसकी जब हम निंदा करते हैं, यह सब इंटरनेशनल डिप्लोमेसी का मुद्दा है। मोदी जी जागिए और अपने पार्टी के इस Twitter हैंडल को चलाने वालों से पूछिए कि आप जब विश्व गुरु होने का दावा कर रहे हैं, विश्व कूटनीति में भारत का दखल बढ़ रहा है, उसमें ये सारी घटनाएं कितनी खौफनाक और खतरनाक संकेत दे रही हैं। इसी संदर्भ में मणिपुर लगातार सवाल पूछ रहा है। मणिपुर में भारत की जो सबसे नौजवान बच्ची है, 12 साल की क्लाइमेट एक्टिविस्ट, वह सवाल पूछती है प्रधानमंत्री से। उनका नाम है लिसीप्रिया कंगुजम।
उन्होंने प्रधानमंत्री को ट्वीट करके कहा कि आप फ़िलिस्तीन और इज़राइल को लेकर चिंतित हैं, मणिपुर को लेकर चिंतित क्यों नहीं हैं? क्यों नहीं आप अपनी चुप्पी तोड़ते हैं? और जब यह बात, यह बच्ची, यह क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट कह रही है, उस समय मणिपुर से जिस तरह के वीडियो आ रहे हैं, जिनको हम आपके साथ साझा नहीं कर सकते, जिसमें दिखाया गया है कि किस तरह से एक कुकी नागरिक को जलाया जा रहा है और उसका वीडियो बनाया जा रहा है। इससे पहले भी हमने देखा है कि तमाम महिलाओं पे जो बर्बर यौन हिंसा हुई है, क्या ये जो यौन हिंसा हुई है उस पर वो लोग चुप क्यों थे, क्यों हैं जो अभी इजरायली महिलाओं पे जो हिंसा हो रही है उस पर इस तरह के पोस्टर, इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं। मैं बतौर भारतीय महिला खुद को शर्मसार महसूस करती हूं जब यह देखती हूं जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। उनका कहना है साफ तौर पर, इसमें मैसेज क्या लिखा है कि ये महिलाएं इस तरह से इनके साथ बदसलूकी की जाती है और हमारी महिलाएं ऐसी युद्ध जैसी स्थिति में जौहर करती थीं। यानी वह भारतीय महिलाओं को एक तरह से डराने का काम कर रहे हैं ये तमाम भक्तगण, क्योंकि हम भारत में भी और मणिपुर की महिलाएं इसकी जीती जागती मिसाल हैं, चाहे वो मैती समाज की हो या कुकी समाज की, जहां पे वो टकराव चल रहा है। दोनों तरह की महिलाएं, दोनों समुदाय की महिलाएं साफ-साफ शब्दों में कह रही हैं कि वह यौन हिंसा, बर्बर यौन हिंसा से भी लड़ती हैं, भिड़ती हैं, जिंदा रहती हैं, मरती नहीं हैं। लेकिन आप देखिए ये जो पोस्टर्स हैं, ये जो सोशल मीडिया में सर्कुलेट किए जा रहे हैं, यह दरअसल बता रहे हैं इनकी मानसिकता क्या है, किस तरह से ये महिलाओं को मध्ययुगीन बर्बरता में ढकेलना चाहते हैं। और इसे बतौर भारतीय महिला हम बिग नो कहते हैं। हमें यह समाज नहीं चाहिए जहां औरत को जिंदा रहने के अधिकार ना हो और युद्ध जैसी स्थिति या यौन हिंसा जैसी स्थिति में हमें मार डाला जाए। बिल्कुल गवारा नहीं हमें। पांच राज्यों के यह चुनाव निश्चित तौर पर एक countdown है। हालांकि विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के मुद्दे अलग-अलग रहते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं 2014 से लेकर अब तक जितने चुनाव हुए हैं उन सब में हम सब जानते हैं तमाम विधानसभा चुनाव से लेकर लोकसभा चुनाव में चेहरा सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रहे हैं। ऐसे में इन पांच विधानसभाओं में खास तौर से जो उत्तर भारत के राज्य हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, इन राज्यों में किस तरफ जाएगा मतदाता, किन मुद्दों पे करेगा वोट, इससे ही खुलेगा 2024 के चुनाव का पूरा का पूरा बिसात और अंदाजा होगा कि किस तरफ देश चल सकता है या किस तरफ बढ़ सकता है भारतीय लोकतंत्र। शुक्रिया।